Haryana की हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें S T V Haryana news.
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं Super Fast hundred और मैं हूं आपके साथ पूजा कविया। सरदार वल्लभ भाई पटेल की एक सौ चवालीसवीं जयंती आज। इस मौके पर गुजरात के केवड़िया में स्टैचू ऑफ यूनिटी में समारोह का आयोजन किया गया। लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती के मौके पर आज देश भर में रन फॉर यूनिटी कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के केवड़िया में स्टैचू ऑफ यूनिटी पर सरदार वल्लभ भाई पटेल को श्रद्धांजलि दी और स्टैचू ऑफ यूनिटी पर एकता परेड में शामिल हुए। स्टैचू ऑफ यूनिटी पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रीय एकता दिवस पर देशवासियों को एकता की शपथ दिलाई। इस दौरान पीएम मोदी ने राष्ट्रीय एकता दिवस पर परेड का निरीक्षण भी किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने एकता दिवस के मौके पर जवानों ने मॉक ड्रिल करके दिखाई। इस दौरान यहां एक मॉक आतंकी हमले का रूपांतरण किया गया और किस तरह जवानों ने इसका सामना किया ये प्रदर्शित किया गया। जवानों के शौर्य प्रदर्शन के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि सरदार पटेल की प्रतिमा के पास ऊर्जा मिलती है। सरदार पटेल ने देश की एकता और अखंडता को एक करने का काम किया है। प्रधानमंत्री ने कहा कि हमें इस बात की भी खुशी है कि आज से ही जम्मू कश्मीर और लद्दाख एक नए भविष्य की ओर कदम बढ़ा रहे हैं। आर्टिकल तीन सौ सत्तर ने जम्मू कश्मीर को अलगाववाद और आतंक के सिवाय कुछ नहीं दिया था। प्रधानमंत्री मोदी ने बिना नाम लिए पाकिस्तान पर निशाना साधा। जम्मू कश्मीर से आर्टिकल तीन सौ सत्तर हटाने को लेकर प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि कुछ लोग युद्ध नहीं जीत सकते, लेकिन वो हमारी एकता में फूट डालने की कोशिश कर रहे हैं। लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती के मौके पर गृहमंत्री अमित शाह ने भी उन्हें श्रद्धांजलि दी। साथ ही इस अवसर पर अमित शाह ने एकता दौड़ को हरी झंडी भी दिखाई। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने गुरुवार को दिल्ली के national stadium run for unity को हरी झंडी दिखाई। गृहमंत्री अमित शाह ने दिल्ली के मेजर ध्यानचंद स्टेडियम में बोलते हुए कहा कि देश को एकजुट करने का काम सरदार पटेल ने किया है। बीजेपी ने अनुच्छेद तीन सौ सत्तर हटाए जाने को लेकर देश को एक करने का काम किया है। सरदार पटेल के कुछ सपने अधूरे रह गए थे, जिन्हें बीजेपी ने पूरा किया है।
सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती के मौके पर पंचकुला के सेक्टर पांच स्थित परेड ग्राउंड में रन फॉर यूनिटी मैराथन का आयोजन किया गया। इस मौके पर हरियाणा के सी एम मनोहर लाल बतौर मुख्य अतिथि पंचकुला पहुंचे। सी एम ने हरी झंडी दिखाकर पंचकुला वासियों को राष्ट्रीय एकता की शपथ दिलाई। लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल ने आजादी के बाद देश की अलग अलग रियासतों को जोड़ने का काम किया, इसलिए उनकी जयंती पर रन फॉर यूनिटी दौड़ का आयोजन किया गया। पंचकुला में मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने लोगों को रन फॉर यूनिटी कहा संदेश देते हुए कहा कि सबसे पहले देश, उसके बाद बाकी सब आते हैं। हमें आपस में मिलजुल कर रहना चाहिए, जिससे हम राष्ट्रीय एकता का संदेश दे सकें और लोगों को इसके प्रति जागरूक कर सकें। देश की जन्नत कहे जाने वाले जम्मू कश्मीर और लद्दाख आज से केंद्र शासित प्रदेश बन गए हैं। इसी के साथ राज्य में संसद के बने कई कानून लागू हो सकेंगे। इसके तहत जम्मू कश्मीर में विधानसभा होगी और लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश है। जम्मू और कश्मीर लद्दाख के केंद्रीय शासित प्रदेश बनते ही देश में राज्यों की संख्या अट्ठाईस रह गई है और केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या बढ़कर नौ हो गई है। रिटायर्ड आई ए एस राधाकृष्ण माथुर ने गुरुवार को लद्दाख के पहले उपराज्यपाल के तौर पर शपथ ली है। इसके साथ ही अब लद्दाख जम्मू कश्मीर राज्य से अलग हो गया है। वहीं जम्मू कश्मीर के पहले उपराज्यपाल गिरीश चंद्र मुर्मू ने आज पदभार संभाल लिया है। भारतीय इतिहास की आयरन लेडी और देश की पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की आज पुण्यतिथि है। आज उनकी पैंतीसवीं बरसी है। इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन्हें श्रद्धांजलि दी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस मौके पर ट्वीट कर पूर्व प्रधानमंत्री को याद भी किया। इसके साथ ही कांग्रेस के अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी, पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी, पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी के साथ साथ पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने भी इंदिरा गांधी को श्रद्धांजलि दी है। मुंबई में आज शिवसेना विधायक दल की बैठक होगी, जिसमें शिवसेना के नवनिर्वाचित विधायक आज विधायक दल का नेता चुनेंगे। कांग्रेस का हाथ छोड़कर शिवसेना का दामन थामने वाली नेता प्रियंका चतुर्वेदी को ट्विटर पर जान से मारने की धमकी मिली है। ट्विटर के जरिए धमकी देने वाले आरोपी के खिलाफ एफ आई आर दर्ज कराई गई है। प्रियंका चतुर्वेदी ने इस मामले की जानकारी देते हुए अपने ट्विटर हैंडल से धमकी देने वाले शख्स का ट्वीट शेयर किया। प्रियंका चतुर्वेदी ने लिखा है कि असहमति सहन कर सकती है, लेकिन धमकी नहीं।
सुप्रीम कोर्ट की ओर से अयोध्या भूमि विवाद मामले में फैसला अगले महीने आने की संभावना को देखते हुए एन सी पी प्रमुख शरद पवार ने आशंका जाहिर की है। शरद पवार ने कहा कि इस मौके का फायदा कुछ ताकतें उठा सकती हैं और समुदायों में दरार डालने की कोशिश कर सकती हैं। हालांकि एन सी पी नेता ने ताकत का नाम नहीं लिया। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के दिग्गज नेता और पूर्व सांसद गुरुदास दासगुप्ता का आज बयालीसवां उम्र में निधन हो गया। राजधानी दिल्ली और उसके आसपास के इलाके को प्रदूषण ने पूरी तरह से अपनी गिरफ्त में ले लिया है। प्रदूषण से दिल्ली एन सी आर की हवा खतरनाक स्तर पर जा पहुंची है। यू पी के बलिया से बी जे पी विधायक सुरेंद्र सिंह ने बसपा सुप्रीमो मायावती को लेकर एक बड़ा बयान दिया है। सुरेंद्र सिंह ने कहा कि मायावती को यू पी का मुख्यमंत्री बनने के लिए अब दोबारा जन्म लेना होगा। सुरेंद्र सिंह ने कहा कि मायावती बी जे पी की वजह से तीन बार मुख्यमंत्री बनी और बी जे पी का विरोध करना उनके जीवन का तरीका बन गया है। उन्होंने कहा कि अगर बी जे पी ने उन्हें समर्थन नहीं दिया होता तो वो कभी मुख्यमंत्री नहीं बन पाती। वहीं सुरेंद्र सिंह ने कांग्रेस के अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी पर भी निशाना साधा। उन्होंने कहा कि सोनिया गांधी को राजधर्म का कोई ज्ञान नहीं है, उन्हें देश की जनता ने पहले ही नकार दिया है। उत्तर प्रदेश के बरेली के भूता क्षेत्र में बेकाबू ट्रक ने कार और बाइक को जोरदार टक्कर मार दी, जिसमें आठ लोगों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि चार लोग घायल बताए गए। उत्तर प्रदेश के सी एम योगी आदित्यनाथ ने सड़क हादसे में मारे गए लोगों की मौत पर शोक जताया और उनके परिजनों के प्रति संवेदना व्यक्त की। उन्होंने अधिकारियों को घायलों के उचित इलाज कराने के निर्देश दिए। माइक्रो ब्लॉगिंग साइट ट्विटर को लेकर एक बड़ी खबर आई है। ट्विटर पर अब राजनीतिक विज्ञापन नजर नहीं आएंगे। ट्विटर के सी ई ओ जैक डर्सी ने ट्वीट कर इस बात की जानकारी दी है। ट्विटर का कहना है कि कुछ लोग ट्विटर का इस्तेमाल गलत जानकारी फैलाने के लिए करते हैं, जिसकी वजह से बैन लगाना जरूरी हो गया था। जर्मनी की चांसलर एंजेलिना मार्केल आज दो दिवसीय यात्रा पर भारत पहुंचेंगी। इस दौरान एंजेलिना मार्केल प्रधानमंत्री मोदी के साथ अलग अलग द्विपक्षीय मुद्दों पर चर्चा करेंगी और दोनों देशों के बीच करीब बीस समझौतों पर दस्तखत होने की संभावना है। जानकारी के मुताबिक मार्केल यहां भारतीय नेतृत्व के साथ मुलाकात के अलावा कारोबारी प्रतिनिधिमंडल से भी भेंट करेंगी।
एक नवंबर को चंडीगढ़ कांग्रेस ऑफिस में विधायक दल की बैठक होगी, जिसमें कांग्रेस विधायक दल के नेता का चुनाव होगा। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष कुमारी शैलजा ने जानकारी देते हुए बताया कि एक नवंबर को सुबह ग्यारह बजे ये बैठक होगी, जिसमें कांग्रेस के सभी नवनिर्वाचित विधायक मौजूद रहेंगे। वहीं ऐसे कयास भी लगाए जा रहे हैं कि पूर्व सी एम भूपेंद्र सिंह हुड्डा को विधायक दल का नेता चुना जा सकता है। टिकटॉक स्टार और आदमपुर सीट से बी जे पी के टिकट पर चुनाव लड़ने वाली सोनाली फोगाट ने अपनी बहन और जीजा के खिलाफ फतेहाबाद में शिकायत दर्ज कराई है। सोनाली ने दोनों पर जान से मारने की धमकी देने और मारपीट करने का आरोप लगाया है। पुलिस को दी गई शिकायत में सोनाली ने कहा कि बीती रात वो भूतन कला में अपने घर आई हुई थी, जहां काफी संख्या में कार्यकर्ता मिलने के लिए पहुंचे हुए थे। आरोप है कि इस दौरान उनकी बहन और जीजा भी आए हुए थे और दोनों ने घर पर झगड़ा करते हुए जान से मारने की धमकी दी। फिलहाल पुलिस ने सोनाली फोगाट की शिकायत के आधार पर दोनों आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज कर लिया है। पुलिस का कहना है कि आरोपियों को जल्द ही गिरफ्तार कर आगे की कार्रवाई की जाएगी। Super Fast hundred में वक्त एक ब्रेक का है, जल्द लौटेंगे। ब्रेक के बाद स्वागत है आप सभी का। खबर कुरुक्षेत्र से है, जहां पर पूर्व सी एम भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने बी जे पी जे जे पी के गठबंधन पर कटाक्ष किया। उन्होंने कहा कि पहले हरियाणा की राजनीति में हुए गठबंधनों का इतिहास सबको मालूम है, अब देखते हैं आगे क्या क्या होगा। वहीं दुष्यंत चौटाला को डिप्टी सी एम बनाए जाने पर हरियाणा एवं पंजाब उच्च न्यायालय में दायर याचिका पर उन्होंने कहा कि ये तकनीक की बात है और अदालत इसका फैसला करेगी। इस दौरान बंद हो चुकी धान की खरीद पर उन्होंने कहा कि सरकार किसानों और उनकी समस्याओं पर ध्यान नहीं दे रही है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि सरकार को धान का एक एक दाना खरीदना चाहिए। वहीं कांग्रेस प्रत्याशियों के हार पर विचार विमर्श मंथन के साथ साथ सभी प्रत्याशियों से बातचीत भी कर रहे हैं। हरियाणा विधानसभा चुनाव में बी जे पी के पचहत्तर पार का नारा लगभग फेल साबित हुआ और अब पार्टी को जे जे पी के साथ गठबंधन कर सरकार चलानी पड़ रही है। इसी को लेकर पूर्व स्पीकर और जगाधरी से नवनिर्वाचित बी जे पी विधायक कंवरपाल गुर्जर ने बयान दिया है। दरअसल कंवरपाल ने रोहतक के बी जे पी प्रदेश कार्यालय में पहुंचे थे, जहां पत्रकारों से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि ये जनमत अच्छा है, हमारा वोट शेयर बढ़ा है, लेकिन सभी को ये कम इसलिए दिखाई देता है क्योंकि हमने लक्ष्य बड़ा रखा था।
हालांकि उन्होंने ये जरूर बोला कि सरकार ने काम अच्छे किए थे, क्योंकि कई लोग जो हमारी पार्टी को छोड़कर दूसरी पार्टियों से या फिर निर्दलीय जीत कर आए हैं, जिससे साफ है कि लोगों ने हम पर भरोसा जताया है। इधर भवानी खेड़ा में बरसात से बर्बाद हुई फसलों का मुआवजा देने की मांग को लेकर दर्जनों किसानों ने नायब तहसीलदार को ज्ञापन सौंपा। किसानों ने नायब तहसीलदार के माध्यम से ज्ञापन देकर सरकार और उपायुक्त से विशेष गिरदावरी की गुहार लगाई है। बता दें कि पिछले दिनों बारिश और ओला गिरने से किसानों की धान और कपास की फसल खराब हो गई थी। किसानों का कहना है कि उनके पास अगली बिजाई करने के लिए भी कुछ नहीं है। वहीं नायब तहसीलदार ने कहा कि किसानों के ज्ञापन को प्रशासन का आला अधिकारी तक पहुंचाया जाएगा और उचित कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। अंबाला के किसानों को इन दिनों बड़ी परेशानियों से गुजरना पड़ रहा है। किसानों का कहना है कि उनके पास पराली जलाने के अलावा कोई और चारा नहीं बचा है। साथ ही किसानों का ये भी कहना है कि सरकार उन्हें अच्छी सब्सिडी दे और बढ़िया औजार दे ताकि वो फसलों को आग ना लगाएं। उधर छोटे किसानों की अलग ही परेशानी है। उनका कहना है कि वो इन हालात में नहीं है कि सरकार की सब्सिडी का फायदा उठा सकें। वहीं किसान डीकम्पोज पर सब्सिडी के सरकार द्वारा दिए गए फैसले को बेहतर तो वो मानते हैं, लेकिन उसमें समय ज्यादा लगने के चलते वो उसे अपनाना नहीं चाहते। टोहाना में लगातार किसानों द्वारा धान जलाने के मामले सामने आ रहे हैं। पुलिस ने कृषि विभाग के एस डी ओ की शिकायत पर पांच लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है। पुलिस ने किसानों के खिलाफ धारा एक सौ चौवालीस के उल्लंघन की धारा एक सौ अठासी के तहत मामला दर्ज किया। थाना प्रभारी सुरेंद्र सिंह ने बताया कि जिला उपायुक्त के आदेशों की अवहेलना कर किसान पराली जला रहे हैं, जिसके चलते किसानों से सख्ती से निपटा जा सके। किसानों के खिलाफ धारा एक सौ अठासी के तहत मामला दर्ज किया गया है। जुलाना के किसानों ने देश के किसानों के लिए एक नई नजीर पेश कर दी है। उन्होंने खेतों को पराली जलाने से बचाने के लिए एक नया उपाय निकाला है। किसानों ने पराली को इकट्ठा कर उसे राजस्थान में बेचना शुरू कर दिया है। सफीदों की अनाज मंडी में पिछले डेढ़ महीने से किसानों की फसलों की खरीद नहीं की जा रही है। इधर रेवाड़ी में बुधवार को गुस्साए कर्मचारियों ने कंपनी गेट पर धरना प्रदर्शन किया। दरअसल एक निजी कंपनी के लगभग साढ़े तीन सौ अनुबंधित कर्मचारियों के लिए कंपनी का गेट बंद कर दिया गया था, जिससे गुस्साए कर्मचारियों ने धरना प्रदर्शन किया।
बता दें कि चार नवंबर को लेबर कोर्ट में कर्मचारियों की आठ मांगों पर सहमति बनी थी, लेकिन उससे पहले ही उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। कर्मचारियों का कहना है कि अगर जल्द ही उन्हें बिना किसी शर्त वापस नहीं लिया गया तो वो अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले जाएंगे। गोहाना के गांव छपरा से शहर तक रोडवेज बस नहीं चलने से परेशान छात्राओं ने एस डी एम से मुलाकात की और बस सेवा शुरू करने की मांग उठाई है। छात्राओं का आरोप है कि गांव से शहर जाने के लिए बस की सुविधा नहीं है, जिसकी वजह से छात्राओं को कई किलोमीटर पैदल चलकर जाना पड़ता है, जिससे उनकी पढ़ाई बाधित हो रही है। छात्राओं का यह भी कहना है कि बस की समस्या को लेकर कई बार एस डी एम से लेकर रोडवेज के अधिकारियों से मुलाकात हो चुकी है, लेकिन सिवाय आश्वासन के आज तक कुछ नहीं मिला। वहीं इस मामले में एस डी एम ने रोडवेज के अधिकारियों से फोन पर बात कर छात्राओं को आश्वासन दिया है, जल्द ही उनके गांव से गोहाना के लिए सरकारी बस को चलाया जाएगा। पलवल में छठ पूजा की तैयारियां जोरों शोरों से चल रही हैं। छठ पर्व को लेकर तालाब का निर्माण करने के साथ साथ साफ सफाई की व्यवस्था को दुरुस्त किया जा रहा है। पूर्वांचल जन कल्याण समिति के प्रधान विजय पटेल ने कहा कि दो नवंबर की शाम को आस्था और भक्ति के साथ रंगारंग कार्यक्रमों का आयोजन किया जाएगा। साथ ही उन्होंने कहा कि सुबह के समय भगवान सूर्यदेव की पूजा अर्चना की जाएगी। छठ पर्व पर व्रत करने वाली महिलाएं नदी और तालाब में खड़े होकर सूर्यदेव को अर्घ देंगी, जिसके बाद तीन नवंबर की सुबह व्रत पूरा किया जाएगा। वहीं मोदी सरकार जल्द ही नौकरी पेशा लोगों को बड़ी खुशखबरी दे सकती है। खासकर प्राइवेट सेक्टर में काम कर रहे लोगों को सरकार के इस कदम से बड़ा फायदा होगा। बता दें कि सरकार सोशल सिक्योरिटी और ग्रेजुएटी के नियमों में बदलाव करने की तैयारी में नजर आ रही है। दरअसल ग्रेजुएटी की पात्रता के लिए कंपनी में कम से कम लगातार पांच साल तक काम करना पड़ता था, लेकिन सरकार इसमें बदलाव कर आम नौकरी पेशा लोगों को राहत देने की तैयारी कर रही है। सरकार ग्रेजुएटी के लिए पांच साल के टाइम को घटाकर महज एक साल करना चाहती है। दरअसल सरकार आने वाले संसद के शीतकालीन सत्र में इससे जुड़े बिल पेश कर सकती है। एक दिन भारत को ये आभास हुआ कि जी डी पी ग्रोथ के मामले में बांग्लादेश ने उसे पीछे कर दिया। तब ये तय हुआ जब सितंबर दो हज़ार उन्नीस में एशियाई विकास बैंक ने अपने एशियाई विकास आउटलुक रिपोर्ट को अपडेट कर दिया। हालांकि इसके लिए अप्रैल आउटलुक में भी इसका साफ संकेत मिल चुका था। ए डी बी ने साल दो हज़ार उन्नीस के लिए बांग्लादेश के जी डी पी ग्रोथ अनुमान से आठ से बढ़ाकर आठ दशमलव एक फीसदी और भारत की जी डी पी ग्रोथ को सात दशमलव दो फीसदी से घटाकर छह दशमलव पांच फीसदी कर दिया था।
इसके अलावा इसने दो हज़ार बीस के लिए भी बांग्लादेश की जी डी पी ग्रोथ अनुमान को आठ फीसदी पर बरकरार रखा था, जबकि भारत के ग्रोथ अनुमान को सात दशमलव तीन फीसदी से घटाकर सात दशमलव दो फीसदी कर दिया था। इसके अलावा दोनों देशों के आधिकारिक आंकड़ों और उनकी वित्तीय गणनाओं का इस्तेमाल करके देखा तो बांग्लादेश ने इस मामले में वित्तीय वर्ष दो हज़ार अठारह में ही पीछे छोड़ दिया था, जिसे नीचे दिए गए ग्राफ से भी समझा जा सकता है। इसकी वजह से दोनों देशों के वित्तीय वर्ष की गणना में भी काफी अंतर आया। चलिए Super Fast hundred में फिलहाल के लिए इतना ही। नमस्कार।